नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। प्रिय दोस्तों, आज की जो कहानी है वह बड़ी ही ज्ञानवर्धक है। ये एक तीतर की कहानी है। तीतर की आठ बातें कुछ ऐसी है। तीतर कहता है कि जो इंसान अपने जीवन में सुख समृद्धि पाना चाहता है, हमेशा खुशी जीवन जीना चाहता है, वो इंसान इन आठ बातों को अपने जीवन में हमेशा याद रखे और हो सके तो इन आठ बातों को अपनी औलाद को भी ज़रूर बताएं। तीतर कहता है कि जो इंसान तीतर की इन आठ बातों को अपने जीवन में ग्रहण करता है, उसके जीवन में कोई भी संकट नहीं आता और वह इंसान अपने जीवन में कभी भी धोखा नहीं खा सकता। तो दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले जो दर्शक नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो एक जंगल में एक तीतर रहता था और तीतर के दो बच्चे थे। उस तीतर की पत्नी बड़ी भोली थी, उसके मुख में कभी कोई बात नहीं पचती थी। कोई भी बात वह सुनती, हर किसी से कह देती थी। उसके जितने भी मित्र थे या उसके आसपास रहने वाले लोग थे, उनको इस बात का अच्छी तरह से पता था कि तीतर की घरवाली के मुख में कभी कोई बात नहीं पचती है, इसलिए तीतर भी उसे बहुत कम बात बताया करता था। वो तीतर जंगल में जाता, शिकार करता एवं वो शिकार लाकर अपने बच्चों का पालन पोषण करता। उसी जंगल में काफ़ी और भी पक्षी रहा करते थे। उनका पड़ोसी मित्र कौवा भी रहता था। वह कौवा तीतर से पूछा करता कि तीतर भाई, तुम कहाँ जाते हो, अच्छे अच्छे शिकार करके लाते हो और अपने बच्चों को अच्छा अच्छा भोजन खिलाते हो, ऐसा तुम क्या करते हो, मुझे भी बताओ। तो वह तीतर अपना कभी भेद नहीं खोलता था, लेकिन वह तीतर अपनी घरवाली से इस बात को कह देता था कि मैं इस तरीके से शिकार करता हूँ और इस तरीके से शिकार करके लाता हूँ। जब वह तीतर उस कौवे को नहीं बताता था तो वह कौवा इस बात को तीतर की घरवाली से पूछता था कि तीतर कहाँ जाता है और कैसे शिकार करके लाता है। दोस्तों, वह तीतर अपनी घरवाली को खूब समझाता कि तुम किसी को कुछ मत बताया करो, यदि तुम ऐसा करती रही तो एक दिन ऐसा आएगा कि हमारे खाने के लाले पड़ जाएंगे, हमें भोजन मिलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन उस तीतर की पत्नी बड़ी भोली थी, वह कुछ देर इस बात को याद रखती एवं कुछ देर बाद अपने पति की कही हुई बात भूल जाती।
इसी बात को लेकर वह तीतर बड़ा दुखी रहता था, क्योंकि तीतर रोज़ नई जगह खोजने की कोशिश करता और जब शाम को आकर वह अपनी पत्नी को बताता तो पत्नी दूसरे दिन उस कौवे को बता देती। कौवा अक्सर इसी फिराक में रहता था। कौवा अक्सर उस तीतर की पत्नी से जगह के बारे में पूछता था तो तीतर की पत्नी से जगह के बारे में पूछता और उस जगह पर अपना अधिकार कर लेता। इसी परेशानी को लेकर तीतर बड़ा दुखी रहता था, क्योंकि तीतर जिस जगह को शिकार के लिए ढूंढता था, कौवा उस जगह पर अपना अधिकार जमा लेता था। तीतर बार बार अपनी पत्नी को समझाता कि तुम्हारे मुंह में कोई बात नहीं रुकती है, तुम्हें बात बताना ही बेकार होता है। अब धीरे धीरे तीतर की पत्नी की वजह से तीतर को यह नौबत आने लगी कि उसको कहीं भोजन मिलना बड़ा मुश्किल हो गया। तीतर को अपने बच्चे व पत्नी को भोजन खिलाना बड़ा मुश्किल होता जा रहा था। अब तीतर के सामने यह एक बड़ी चुनौती आ गई थी कि अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करे। तो तीतर ने अपने परिवार के लिए जितना भी भोजन इकट्ठा कर रखा था, धीरे धीरे वह सारा ख़त्म होने लगा, जिसे तीतर को भूखा मरने की नौबत आने लगी। तीतर रोज़ दिन भर भटकता रहता, लेकिन भोजन नहीं मिलता। कभी कभी तो ऐसी नौबत आ जाती कि उसको भूखा ही सोना पड़ता। और तीतर रात दिन अपनी पत्नी को कोसता रहता कि सब तुम्हारी वजह से हो रहा है। तीतर की पत्नी कहती, देखो मुझ पर चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, यदि तुम्हारी क्षमता नहीं है हमारे पेट पालने की तो ऐसे ही कह दीजिए, फालतू में मुझ पर दोष ना लगाएं। तीतर दिन भर भटकता भटकता एक साधु के आश्रम में पहुंचता है और प्रणाम करके चुपचाप बैठ जाता है। जब साधु उस तीतर को देखता है कि तीतर बड़ा शांत बैठा है, शायद तीतर के जीवन में कोई बड़ी समस्या है। वो साधु उस तीतर के पास जाता है और तीतर से कहता है कि तीतर, तुम्हारी ऐसी कौन सी समस्या है जो तुम इतने परेशान से लगते हो? कोई गंभीर समस्या पैदा हो गई है? वो तीतर साधु महाराज को प्रणाम करता है और साधु महाराज को सारी घटनाएं सुनाने लगता है। वो तीतर कहता है कि साधु महाराज, मेरी पत्नी की वजह से ये दिन देखने को पड़ रहे हैं। मैं यही सोचता था कि मेरी पत्नी मेरी जीवन संगिनी है और पत्नी से किसी बात का भेदभाव नहीं रखना चाहिए। इसी चिंता की वजह से मैं बहुत दुखी रहता हूँ। वो साधु महाराज उस तीतर से कहते हैं कि ये तुम्हारी मूर्खता है, जब तुम्हें मालूम है कि तुम्हारी पत्नी भुलक्कड़ स्वभाव की है और इसके मुख में कभी कोई बात नहीं रुकती, तो तुम्हें ऐसी कोई बात उसे नहीं बतानी चाहिए।
जो तुम्हारे मतलब की हो और उस बात को बताने से तुम्हारा बुरा हो, उस बात को आप अपने तक जीवित रखें। साधु महाराज तीतर से कहते हैं कि तीतर, तुम मेरी बात गौर से सुनो, मैं आपको ऐसी सात बातें बताऊंगा। यदि तुम अपने जीवन में इन सात बातों पर अमल करोगे तो कभी भी जीवन में दुख नहीं पाओगे। तो नंबर एक, साधु महाराज तीतर को बताते हैं कि अपनी मजबूरी कभी किसी को मत बताओ। यदि आप अपनी मजबूरी किसी को बताते हैं तो सामने वाला आपकी मजबूरी का हमेशा फ़ायदा उठाएगा और हमेशा आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेगा। इसीलिए अपनी मजबूरी कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए। नंबर दो, दूसरी बात महाराज तीतर को बताते हैं कि आपके भविष्य की एवं भविष्य की रणनीति किसी को नहीं बतानी चाहिए। यदि आप भविष्य की रणनीतियाँ किसी को बताते हैं तो आपके भविष्य की गलतियाँ वो पकड़ लेगा और आपको कभी भी ऊपर नहीं उठने देगा। नंबर तीन, साधु महाराज तीसरी बात तीतर को बताते हैं कि अपने घर की बात कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए। यदि आप अपने घर की बातें सामने वाले को बताएंगे तो आप समाज में अपनी मान मर्यादा को खो बैठेंगे और कभी भी आप समाज में ऊंचा उठकर नहीं बोल सकते। नंबर चार, साधु महाराज चौथी बात तीतर को बताते हैं और कहते हैं कि अपनी कमाई का जरिया कभी किसी को नहीं बताना चाहिए कि आप कैसे कमाते हैं और कहाँ से कमाई कर रहे हैं। अगर आप सामने वाले को कमाई का जरिया बताते हैं तो हो सकता है कि आपकी कमाई का जरिया ख़त्म हो जाए, जैसे तीतर तुम्हारे साथ हुआ है। नंबर पाँच, साधु महाराज तीतर से पांचवी बात कहते हैं कि अपनी कमा कमजोरी एवं अपनी ताकत किसी को नहीं बतानी चाहिए। यदि आप अपनी कमजोरी बताते हैं तो सामने वाला आपकी कमजोरी का फ़ायदा उठाएगा। नंबर छः, साधु महाराज तीतर को छठी बात कहते हैं कि कभी भी अपने जीवन में मित्र व शत्रु किसी को नहीं बताने चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप किसी शत्रु को बताते हैं कि फला आदमी मेरा मित्र है तो हो सकता है सामने वाला आपकी मित्रता ही तुड़वा दे और आपके मित्र को आपका ही शत्रु बना दे। नंबर सात, साधु महाराज सातवीं बात तीतर को बताते हैं कि कभी दिया हुआ दान कभी किसी को नहीं बताना चाहिए। यदि आप बाएं हाथ से दान देते हैं तो दाएं हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए, और यदि दिए हुए दान को एक दूसरे को बताते हैं तो अपनी बड़ाई करने के चक्कर में बताते हैं तो आपका दिया हुआ दान व्यर्थ है, इसका कोई लाभ नहीं है। तो दोस्तों, साधु महाराज ये सात बातें उस तीतर को बताते हैं और सात बात उस तीतर के मन में बैठ जाती है। तीतर उन सात बातों पर अमल करता है और धीरे धीरे तीतर का जीवन पहले जैसा सुखमय हो जाता है।
तो प्रिय दोस्तों, ये कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस कहानी से आप ज़रूर प्रेरणा लेंगे। अगर कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।